नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। खबरों की ओर आगे बढ़ने से पहले एक नजर बिहार की टॉप खबरों पर। वीआईपी को सीट नहीं मिलने से नाराज हुए मुकेश सहनी, कहा बिहार में एनडीए का स्वरूप खत्म। बिहार में टूटा महागठबंधन, आरजेडी ने कांग्रेस को झटका दे सभी सीटों पर उतारे प्रत्याशी। जम्मू से भी ठंडे हैं बिहार के ये आठ शहर। कांग्रेस एमएलसी चुनाव में चौबीस सीटों पर उतारेगी उम्मीदवार। बेगूसराय में दो हिस्सों में बटी पूर्बिया एक्सप्रेस। देश में पचहत्तर प्रतिशत लोग पूरी तरह वैक्सीनेटेड। बिहार बोर्ड एग्जाम की कोरोना गाइडलाइन जारी। बिहार में निर्माण सामग्री के बड़े दाम और महंगे होंगे मकान। बिहार की तीन ट्रेनें फरवरी में रहेगी रद्द। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के पंद्रह बड़ी खबरों की ओर। आगे बढ़ने से पहले आप सभी से निवेदन है कि अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और साथ ही हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। आज की सबसे पहले खबर, बिहार में अगले 36 घंटे तक शीतलहर का प्रकोप, भीषण ठंड को लेकर जाने पूर्वानुमान। जी हां, पटना सहित पूरे बिहार में आगामी 36 घंटे तक प्रदेश के अधिकतर भाग में शीत दिवस की स्थिति बने रहने के आसार है। आईएमडी पटना की आधिकारिक जानकारी के मुताबिक पटना, मुजफ्फरपुर, भागलपुर, सुपौल, अररिया, पूर्णिया, मोतिहारी, दरभंगा, रोहतास और गया आदि शहरों में शीत दिवस रहा। हालांकि सबसे ठंडे शहर के रूप में खगड़िया और बांका दर्ज किए गए, जहां न्यूनतम तापमान छह दशमलव एक डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। अगली बड़ी खबर, जम्मू सभी ठंडे हैं बिहार के ये आठ शहर, पटना सहित चौदह जिलों में दो दिन तक कोल्ड डे की चेतावनी। जी हाँ, बिहार में ठंड की स्थिति लगातार बनी हुई है। पर्वतीय प्रदेश से आ रही उत्तरी पछुआ हवाओं का प्रभाव होने से अधिकतर शहरों का न्यूनतम पारा काफी नीचे आया है। बिहार के आठ शहरों का न्यूनतम तापमान जम्मू से भी नीचे आ गया है। आपको बता दें कि जम्मू का न्यूनतम तापमान पिछले 24 घंटे में सिक्स दशमलव नौ डिग्री रहा, जबकि बिहार के प्रमुख शहरों में गया छह दशमलव छह डिग्री, शेखपुरा का छह दशमलव छह डिग्री, गोपालगंज में छह दशमलव छह डिग्री, नवादा में छह दशमलव चार डिग्री, पूसा में छह दशमलव तीन डिग्री, सबौर में छह दशमलव दो डिग्री, खगड़िया में छह दशमलव एक डिग्री और बांका में छह दशमलव एक डिग्री न्यूनतम तापमान दर्ज किया गया। पटना मौसम विज्ञान केंद्र के अनुसार 31 जनवरी की सुबह तक बक्सर, भोजपुर, रोहतास, भभुआ, औरंगाबाद, अरवल, पटना, गया, नालंदा, शेखपुरा, नवादा, बेगूसराय, लखीसराय, जहानाबाद जिले में भारी ठंड की स्थिति बनी रहेगी। अगली बड़ी खबर, वीआईपी को सीट नहीं मिलने से नाराज हुए मुकेश सहनी, कहा बिहार में एनडीए का स्वरूप खत्म, जबरन फैसला थोपा जाना मंजूर नहीं। जी हां, वीआईपी सुप्रीमो मुकेश सहनी ने कहा कि स्थानीय निकाय कोटे से होने वाले विधान परिषद चुनाव में मुझ पर जबरन फैसला थोपा जा रहा है। बिना बात किए ही बीजेपी जेडीयू ने आपस में सीट का बंटवारा कर लिया है, जो मुझे मंजूर नहीं है। सभी 24 सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान करते हुए सहनी ने कहा कि अभी हम सरकार में है, लेकिन यही स्थिति जारी रही तो कब तक रहेंगे यह कह नहीं सकते हैं।
अगली बड़ी खबर, बिहार में टूटा महागठबंधन, आरजेडी ने कांग्रेस को झटका दे सभी सीटों पर उतारे प्रत्याशी, तेजस्वी बोले केवल दिल्ली में दोस्ती। जी हाँ, बिहार के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी प्रसाद यादव ने कहा कि बिहार में विधान परिषद सदस्य के चुनाव को लेकर कांग्रेस से समझौता नहीं हुआ है और राजद ने सभी 24 उम्मीदवार तय कर दिए हैं। नई दिल्ली में मीडिया से बातचीत में तेजस्वी ने कहा कि राजद ने सिर्फ केंद्र की राजनीति में कांग्रेस को समर्थन दे रखा है। तेजस्वी यादव ने कहा कि सब लोगों ने देखा है कि बिहार में विधानसभा की दो सीटों पर उपचुनाव में क्या हुआ है। हमने कांग्रेस से कहा था कि उपचुनाव व एमएलसी चुनाव पर एक साथ बात कर ली जाए, लेकिन उधर से क्या हुआ ये सब लोगों ने देखा है। अब राजद ने फैसला कर लिया है कि एमएलसी चुनाव वाम पार्टियों के साथ मिलकर लड़ेंगे। तो वहीं अगली बड़ी खबर, कांग्रेस एमएलसी चुनाव में 24 सीटों पर उतारेगी उम्मीदवार, कांग्रेस चाहती थी आरजेडी के साथ गठबंधन, लालू तेजस्वी नहीं हुए तैयार। जी हां, लालू प्रसाद और तेजस्वी यादव के साथ रविवार को कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की बातचीत दिल्ली में सफल नहीं हो पाई है। अब एमएलसी चुनाव में कांग्रेस और राजद अलग अलग ताकत आजमाएगी। कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा ने इस संबंध में बात की है। उन्होंने कहा कि हमारी बातचीत सफल नहीं हो पाई है। हम महागठबंधन धर्म निभाना चाहते थे पर वे निभा नहीं पाए। वे 24 सीटों पर उम्मीदवार देंगे तो कांग्रेस भी 24 सीटों पर उम्मीदवार उतारेगी। कांग्रेस देश की बड़ी पार्टी है, राज्य की बात छोड़िए। अगली बड़ी खबर, देश में 75% लोग पूरी तरह वैक्सीनेटेड, पीएम मोदी ने दी बधाई। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा सबके साथ सबके प्रयास से मिली उपलब्धि। जी हां, देश में कोरोना के नए मामलों के बीच देश में 75% से अधिक योग्य आबादी का पूर्ण टीकाकरण हो गया है। वहीं प्रधानमंत्री मोदी ने इस उपलब्धि पर बधाई दी है। पीएम मोदी ने कहा कि सभी वयस्कों में से 75% को पूरी तरह से टीका लगाया जाता है। इस महत्वपूर्ण उपलब्धि के लिए हमारे देशवासियों को बधाई। उन सभी पर गर्व है जो हमारे टीकाकरण अभियान को सफल बना रहे हैं। वहीं केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री मनसुख मांडविया ने इस उपलब्धि पर ट्वीट किया। उन्होंने लिखा, सबका साथ सबका प्रयास के मंत्र के साथ भारत ने अपनी 75% वयस्क आबादी को वैक्सीन की दोनों डोज लगाने का लक्ष्य हासिल कर लिया है। कोरोना से लड़ाई में हम निरंतर मजबूत हो रहे हैं। हमें सभी नियमों का पालन करते रहना है और जल्द से जल्द वैक्सीन लगवानी है। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड एग्जाम के कोरोना गाइडलाइन जारी। बुखार से पीड़ित स्टूडेंट को अलग होगा सिटिंग प्लान, पहले बेंच पर दो और दूसरी पर एक छात्र बैठेंगे। जी हाँ, एक फरवरी से होने वाले बिहार बोर्ड की परीक्षा को लेकर गाइडलाइन जारी कर दी गई है। कोरोना काल में होने वाली परीक्षा में सबसे बड़ी चुनौती कोरोना संक्रमण की है। नकल विहीन परीक्षा के साथ साथ कोविड प्रोटोकॉल का पालन करना बड़ी चुनौती है। सोशल डिस्टेंस के साथ सैनिटाइजेशन को लेकर गाइडलाइन में विशेष निर्देश है। ऐसे में जिस स्टूडेंट को फीवर होगा।
उसका एग्जाम अन्य छात्रों से अलग कराने का निर्देश दिया गया है। बिहार बोर्ड ने इंटर और मैट्रिक परीक्षा को लेकर सीसीटीवी और जैमर की भी व्यवस्था की है। इसके अलावा परीक्षा केंद्रों के केंद्र अधीक्षक को परीक्षा केंद्र पर प्रतिनियुक्त सभी शिक्षक और कर्मियों को परिचय पत्र जारी किया गया है। परिचय पत्र के बिना टीचर को भी प्रवेश की अनुमति नहीं दी जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार बोर्ड के इंटर के कॉपी पर अंकित रहेगा परीक्षार्थियों का नाम, क्रमांक व पंजीकरण नंबर। जी हाँ, एक फरवरी से आयोजित होने वाले इंटर की परीक्षा शांतिपूर्ण व कदाचार मुक्त माहौल में संचालित कराने के लिए स्थानीय स्तर पर प्रशासन द्वारा तैयारी पूरी कर ली गई है। इस बार बोर्ड द्वारा पूरी तरह से नकल पर नकेल कसने की योजना बनाई गई है। इंटर परीक्षा की कॉपी में परीक्षार्थियों का नाम, क्रमांक व रजिस्ट्रेशन नंबर अंकित किया गया है। इसमें परीक्षार्थियों को कुछ भी भरने की आवश्यकता नहीं है। परीक्षार्थियों को सिर्फ कॉपी पर हस्ताक्षर करना होगा एवं जिस भाषा में परीक्षा देनी है उसे अंकित करना होगा। बता दें कि जिला प्रशासन के निर्देश पर शिक्षा विभाग द्वारा वीक्षकों की तैनाती में भी सतर्कता बरतने की रणनीति बनाई गई है। इंटर के मुख्य परीक्षा में कुल बावन हजार एक सौ परीक्षार्थी शामिल होंगे। इसमें पच्चीस हजार एक सौ तैंतीस छात्र व छब्बीस हजार नौ सौ सड़सठ छात्राएं शामिल है। बड़ी खबर, झारखंड समेत बिहार और बंगाल में हुई भारी बारिश, दो फरवरी से फिर बदलेगा मौसम का मिजाज। जी हाँ, फरवरी के पहले सप्ताह में झारखंड में मौसम का मिजाज फिर से बदलने वाला है। कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में हो रही बर्फबारी के कारण जहां राज्य में शीतलहर जारी है, वहीं दो फरवरी से राजस्थान के रास्ते विक्षोभ आ रहे से बारिश की संभावना बढ़ गई है। दूसरी ओर झारखंड समेत बिहार और पश्चिम बंगाल में जनवरी माह में अच्छी बारिश हुई है। मौसम विभाग के मुताबिक राजस्थान के रास्ते आ रहे विक्षोभ का असर झारखंड में भी दिखेगा। दो फरवरी को दोपहर बाद बादल छाए रहने की संभावना है। इसके अगले दिन यानी तीन फरवरी को झारखंड समेत बिहार और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में बारिश हो सकती है। साथ ही तीन फरवरी के बाद चार और पाँच फरवरी को भी झारखंड समेत बिहार और पश्चिम बंगाल के कई हिस्सों में मध्यम से भारी बारिश हो सकती है। बड़ी खबर, बिहार में निर्माण सामग्री के बड़े दाम और महंगे होंगे मकान, जाने सीमेंट, गिट्टी, बालू व ईंट की कीमत। जी हाँ, बिहार में भवन निर्माण सामग्रियों की कीमत फिर से बढ़ गई है। सीमेंट, स्टोन चिप और लोहे के साथ ही ईंट की कीमत भी बढ़ गई है। इससे मकानों की लागत में 10 प्रतिशत तक की वृद्धि का अनुमान है। आपको बता दें कि पहले सीमेंट तीन सौ साठ रुपये प्रति बोरा मिलती थी, अब तीन सौ अस्सी रुपये हो गया है। वहीं सड़सठ बासठ रुपये प्रति किलो थी, अब सत्तर रुपये प्रति किलो हो गया है। वहीं स्टोन चिप्स आठ हजार से साढ़े आठ हजार रुपये प्रति सौ सीएफटी हो गई है। ईंट की बात करें तो साढ़े चौदह हजार से पंद्रह हजार रुपये प्रति पंद्रह सौ ईंटें हो गई है। वहीं बालू के रेट में कोई वृद्धि नहीं की गई है।
बड़ी खबर, बेगूसराय में दो हिस्सों में बटी पूर्विया एक्सप्रेस। दिल्ली से सहरसा जा रही ट्रेन में स्टेशन से निकलते ही झटके लगे, घबराकर बाहर निकले लोग। जी हाँ, बेगूसराय में कल शाम को एक बड़ा ट्रेन हादसा टल गया। तेज गति से जा रही सहरसा नई दिल्ली पूर्विया एक्सप्रेस दो हिस्सों में बढ़ गई। तेज झटके के बाद रेल यात्रियों में भगदड़ मच गई। लोग ट्रेन से जैसे तैसे उतरने लगे। अच्छी बात यह रही कि इस घटना में कोई हताहत नहीं हुआ है। अगली बड़ी खबर, बिहार में 6 फरवरी को सीएम का पुतला फूकेंगे गुरुजी। आक्रोशित शिक्षक संगठनों ने जलाई आदेश की प्रतियां, सरकार के खिलाफ जमकर नारेबाजी की। जी हां, शिक्षा विभाग के शराबबंदी से जुड़े आदेश ने सरकार की टेंशन बढ़ा दी है। आदेश की तुगलकी फरमान बताते हुए आक्रोशित शिक्षक अब 6 फरवरी को राज्य के सभी अड़तीस जिलों में सीएम नीतीश कुमार का पुतला जलाएंगे। इस दौरान शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी का भी पुतला जलाया जाएगा। बिहार राज्य प्रारंभिक शिक्षक संघ ने आंदोलन तेज करने की चेतावनी दी है। संघ ने राज्य के सभी जिलों में संगठनों को हर स्तर पर विरोध प्रदर्शन करने को कहा है। अगर आदेश वापस नहीं लिया जाता है तो स्कूल खुलने के बाद शिक्षकों का आंदोलन और उग्र हो जाएगा। बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट का बड़ा फैसला, सरकार किसी कर्मचारी अधिकारी को लंबे समय तक निलंबित नहीं रख सकती है। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने सरकारी कर्मचारी और अधिकारियों को निलंबन को लेकर बड़ा फैसला दिया है। हाईकोर्ट ने कहा है कि किसी अधिकारी या कर्मचारी को लंबे समय तक निलंबित नहीं रखा जा सकता है। हाईकोर्ट ने सर्वोच्च न्यायालय के एक फैसले का हवाला देते हुए कहा कि अगर निलंबन कर्मियों के खिलाफ लंबे समय तक जाँच चली रही तो उसे निलंबन मुक्त करना होगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के तीन ट्रेनें फरवरी में रहेगी रद्द, आधा दर्जन ट्रेनों का रोड चेंज। जी हाँ, धनबाद गोमो रेलखंड के निश्चितपुर तेतुलमारी स्टेशन के बीच किलोमीटर दो सौ चौरासी उन्नीस इक्कीस पर आरयूबी के प्रावधान हेतु 10 फरवरी एवं 22 फरवरी को प्रातः साढ़े आठ बजे से संध्या साढ़े पाँच बजे तक 9 घंटे के लिए ट्रैफिक एवं पावर ब्लॉक किया जाएगा। इस अवधि में कई ट्रेनें रद्द रहेगी और कई के परिचालन में बदलाव किए गए हैं। आपको बता दें कि जो ट्रेनें रद्द रहेगी उसमें Asansol Gaya Asansol MEMU passenger special शामिल है। वहीं आसनसोल वाराणसी आसनसोल मेमू पैसेंजर और Bardhaman Hatia Bardhaman MEMU passenger special भी शामिल है। और अंत की बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में 6 लोगों की मौत, एम्स में 5 साल तक के 6 मासूम भर्ती, प्रदेश में बारह सौ अड़तीस नए पॉजिटिव केस। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में बारह सौ अड़तीस नए कोरोना संक्रमित मिले हैं। इनमें सबसे ज्यादा पटना में एक सौ अंठावन, पूर्णिया में एक सौ इक्कीस और बेगूसराय में एक सौ सोलह नए पॉजिटिव केस मिले हैं। राज्य में अब एक्टिव मामलों की संख्या छह हजार पाँच सौ सत्तावन हो गई है। बीते 24 घंटे में कुल एक लाख पचास हजार अंठावन सैंपल की जांच हुई है। इस दौरान तेईस सौ नब्बे लोग कोरोना से रिकवर भी हुए हैं।
है।
बिहार में पिछले 24 घंटे के अंदर छह लोगों की कोरोना से मौत हुई है, जबकि मासूमों पर संक्रमण का असर देखने को मिला है। पटना एम्स में 24 घंटे में पाँच साल तक के छह मासूम भर्ती हुए हैं। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में होने वाले एमएलसी चुनाव में कौन सी पार्टी सबसे ज्यादा सीटें जीतेगी? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।